मूवी की स्टार्टिंग एक खूबसूरत से आइलैंड से होती है जिसका नाम ईस्टर आइलैंड होता है और उस आइलैंड पर हमको ढेर सारे पत्थरों की मूर्तियां नजर आती हैं और एक मूर्ति पर हम एक खरगोश को बैठा देखते हैं जिसका नाम ईबी होता है और वहां बैठा वो ड्रम बजा रहा है। तभी उसके पास में उसके फादर वहां आते हैं जो कि एक ईस्टर फेस्टिवल के लिए ट्रीट बनाने वाली फैक्ट्री के मालिक होते हैं। ईस्टर एक फेस्टिवल जिसे पोलैंड में सेलिब्रेट किया जाता है, जिसे ईस्टर बनी भी कहते हैं। और आज ईबी के फादर अपने बेटे को अपनी फैक्ट्री लेकर के जाते हैं, जहां पहुंच करके ईबी बहुत खुश होता है। तब उसके फादर उसे कहते हैं जब वो बड़ा हो जाएगा तो वो भी उसी के जैसे ईस्टर बनी बनेगा और इस फैक्ट्री का मालिक भी बन जाएगा। नेक्स्ट सीन में हमको एक लड़का दिखाया जाता है जो अपने रूम में अपने बेड पर सो रहा है, जिसका नाम फ्रेड होता है। और तभी उसकी आंख खुल जाती है और जब वो बाहर खिड़की से झांक करके देखता है तो उसे उड़न तस्तरी नजर आती है, जिसमें से ईस्टर बनी बाहर निकलता है और ईस्टर फेस्टिवल के लिए उसके घर के बाहर में वो ट्रीट रख रहा था। उसे देख करके वो बच्चा फ्रेड अपना कैम लेकर के बाहर जाता है, लेकिन तब तक वो बनी वहां से जा चुका था। अब मूवी आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स दिखाई जाती है, जहां पर फ्रेड को दिखाया जाता है जो कि अब बड़ा हो चुका है और वो अपनी फैमिली के साथ डिनर टेबल पर बैठा डिनर कर रहा है। वहाँ उसके फादर मदर के अलावा उसको दो सिस्टर भी हैं जिनके नाम होते हैं समांथा और एलेक्स, जो कि डिनर टेबल पर साथ में सब बैठे डिनर कर रहे हैं। डिनर के दौरान फ्रेड के फादर उसे कहते हैं कि अब तुम बड़े हो चुके हो, तुमको कुछ काम करना चाहिए, कुछ जॉब करना होगा, क्योंकि वो अभी भी अपने पेरेंट्स पर डिपेंड था। दूसरी तरफ ईबी को देखते हैं जो कि वो भी अब समय के साथ में बड़ा हो चुका है और उसका अभी भी ड्रम बजाना चालू है। तभी उसके फादर वहां आते हैं और वो उसे कहते हैं कि जल्द ही हम तुम्हारी ताजपोशी करने वाले हैं, मतलब वो आफ्टर ताजपोशी ईस्टर बनी बन जाएगा। लेकिन इस बात से ईडी को कोई भी खुशी नहीं होती और वो अपने फादर को मना करता है कि उसे कोई ईस्टर बनी नहीं बनना। तो उसके फादर उस पर डांटते हुए कहते हैं कि हम तुम्हारे लिए अपने चार हजार सालों पुराने ट्रेडिशन को चेंज नहीं कर सकते और अब इन ड्रम्स को भूलो, अपनी जिम्मेदारियों को समझो। और गुस्से में वो वहां से बाहर चले जाते हैं। तो ईबी कहता है नहीं डैड, अब हम कभी नहीं मिलेंगे। और अब वो उसी रात ईबी अपना घर छोड़ करके निकल जाता है और जहां फ्रेड रहता है उसी शहर में पहुंचता है हॉलीवुड। वहीं फ्रेड भी अपना घर छोड़ करके जा रहा होता है क्योंकि वो अपने फादर के तानों से परेशान हो चुका है। तभी उसकी बहन समांथा उसके पीछे पीछे आती है और उसे वो किसी कंपनी में इंटरव्यू का बोलती है कि वो वहाँ जाए, इंटरव्यू दे और उसे वो जॉब मिल जाएगी, वो उसे जॉब मिल सकती है। और कहती है कि न्यू लाइफ के लिए तुमको बदलना होगा, जिस पर फ्रेड कहता है विद इन टू वीक्स में अंदर ईस्टर तक तुम मुझे टोटली चेंज पाओगी। और अब समांथा उसे अपने बॉस के घर की चाबी देती है क्योंकि उसका बॉस कहीं बाहर आउट ऑफ सिटी गया हुआ है और उसकी जिम्मेदारी समांथा को दी है, इसीलिए वो अपनी जिम्मेदारी उसे दे देती है, जिससे कि फ्रेड को ठिकाना मिल जाएगा ठहरने का। वहीं ईबी जो कि रोड पर था, तभी फ्रेड उसे टक्कर मार देता है और अब वो ईबी फ्रेड को देख ड्रामा करता है। फ्रेड को लगा वो घायल है तो वो उसे दर्द से छुटकारा देने के लिए एक बड़ा सा पत्थर उठा करके उसे मारने को होता है, पर तभी ईबी ज़ोर से चिल्लाता है और कहता है, मुझे कुछ समय अपने साथ रख लो, मैं इस एक्सीडेंट का किसी को भी नहीं बताऊँगा। और एक खरगोश को बोलता देख करके फ्रेड डर जाता है और दौड़ता हुआ समानता के बॉस के घर में जाकर के छिप जाता है। लेकिन पीछे पीछे ईबी भी वहाँ पहुँच जाता है और वो फ्रेड से कुछ माँगता है खाने के लिए। फ्रेड उसे पहले नॉनवेज देता है, जिसे वापस से वो वॉमिट कर देता है। अब उसे फ्रेड गाजर देता है और उसे गाजर दे करके वहाँ से जाने का बोलता है। तब ईबी ड्रामा करता है कि उसके पैर में चोट है और तुम मुझे जाने का बोल रहे हो, मुझे निकाल रहे हो, और वो उसे इमोशनल ब्लैकमेल करता है और फ्रेड उसे अपने साथ घर में रुकने का बोल देता है और उसे अपने साथ एक गैराज में लेकर के चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं ईबी के फादर को। जब ईबी का पता चलता है कि वो भाग गया है तो वो अपने तीन बनीज को उसे ढूँढने का बोलता है, क्योंकि ईस्टर आने वाला है और ईबी की ताजपोशी भी होनी है। और वो तीनों बनीज ईबी की तलाश में वहीं पहुँचते हैं फ्रेड के शहर हॉलीवुड ईबी को ट्रैक करते हुए। नेक्स्ट डे फ्रेड सोकर के उठता है तो वो ईबी को देखने के लिए गैराज जाता है, जहाँ उसे ईबी नहीं मिलता। उसे लगा कि वो जा चुका है तो वो अपने इंटरव्यू के लिए रेडी होने लगता है। तभी उसे कुछ आवाज़ें आती हैं ऊपर के रूम से। तो फ्रेड आवाज़ को फॉलो कर वहाँ जाकर के देखता है तो शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि ईबी ने पूरे रूम को उथल पुथल कर रखा था और अब वो ड्रम बजाने में बिज़ी था। और अब फ्रेड को गुस्सा आता है और वो उसे एक बॉक्स में बंद कर करके बाहर कहीं दूर लेकर के छोड़ने के लिए जाता है। वहाँ का नज़ारा देख करके ईबी घबरा जाता है और अब वो फ्रेड के पीछे पीछे आता है और उसे कहता है कि वो कोई कॉमन नहीं, वो स्पेशल है और वो बताता है कि वो ईस्टर है। तो फ्रेड को 20 साल पुराना किस्सा याद आता है जब उसने उड़न तस्तरी को देखा था और वो खुद को ईस्टर बनी बताता है और फ्रेड अब उसे अपने साथ लेकर के चला जाता है और वो उसे कहता है, पर तुम चेंज हो। तो ईबी कहता है, ओह तो तुम बुढ़े की बात कर रहे हो। और अब फ्रेड अपने इंटरव्यू देने के लिए पहुँचता है और ईबी को कार के अंदर ही छोड़ करके जाता है। वहीं ईबी को ढूंढते हुए वो बनीज उसको ट्रैक करते करते उस तक पहुँचने वाले ही थे, पर तभी ईबी भी उन्हें देख लेता है और वो कार से निकल करके ऑफ़िस के अंदर फ्रेड के पास पहुँचता है। तभी वहाँ पर मिस फ्रिक भी आ जाती है और उसको इंटरव्यू के लिए लेकर के चली जाती है। और फ्रेड फ्रिक से झूठ बोलता है और उसे फ्रिक ऑफ़िस विज़िट कराती है। वहीं ईबी एक रूम में पहुँचता है जहाँ पर ब्लाइंड लोगों का बैंड था, जिसे वो एज अ ड्रमर ज्वाइन कर लेता है एज अ रिकी, क्योंकि उनका ड्रमर कहीं बाहर था और वहाँ बैठे बैंड को उसका ड्रम बजाना बहुत अच्छा लगता है। तभी ऑफ़िस विज़िट करते हुए फ्रेड भी ईबी को देख लेता है और वो वहाँ से उसे बाहर जाने का बोलता है। मिस्टर फिक को ये देख कर के अजीब लगता है। तभी एक आदमी कहता है कि तुम रिक नहीं हो, तो ईबी सब सच बता देता है, जिस पर एक मैन जो कि ब्लाइंड था वो बोलता है उसे टैलेंट शो का कार्ड देते हुए यहाँ पर वो अपना टैलेंट दिखा सकता है। ईबी सबको thanks कहकर के जाने लगता है, पर वहाँ बैठे ब्लाइंड लोगों में से एक बंदा बोलता है, गुड लक मिस्टर रैबिट।
ये सुनकर के ईबी चौंक जाता है कि उसको उसका कैसे पता चला और स्पेशल टैलेंट बोल करके ईबी वहाँ से चला जाता है और अब गाड़ी में फ्रेड के साथ होता है, तभी वो तीन बनीज फ्रेड का गाड़ी नंबर प्लेट का फोटो खींच लेते हैं। वहीं फ्रेड से ईबी उस टैलेंट शो की बात बताता है और उस टैलेंट हंट शो में जाने का बोलता है और कहता है अगर वो उसे उस शो में पहुंचाता है तो वो उसका पीछा छोड़ देगा, उसकी लाइफ से चला जाएगा। वहीं ईबी के फादर उदास बैठे हैं, ईबी को याद कर रहे हैं और उन्हें इस बात का अफसोस है कि उन्होंने अपने बेटे को गलत बोला। वो बोलते हैं मैंने उसके टैलेंट की कदर नहीं की। तभी वहाँ पर कार्लोस चिक आता है और उसे ईस्टर का कहता है कि जरूरी है कि ईस्टर बनी ही बने, एक खरगोश ही बने, क्या मैं कार्लोस एक चिक ये काम नहीं कर सकता? ईबी के फादर उस पर हंसते हुए वहाँ से चले जाते हैं कि चिक एक ईस्टर का काम नहीं कर सकता। वहीं ईबी और फ्रेड वापस बॉस के घर पहुँचते हैं जहाँ समानता की गाड़ी खड़ी देख करके फ्रेड परेशान हो जाता है कि उसकी बहन ने अगर अंदर रूम देख लिया तो उसकी आफत आ जाएगी और अब वो अंदर समानता के पास जाता है। फ्रेड उसे बताता है कि उसको नौकरी मिल गई है, पर वहाँ के लोग अजीब हैं, पता नहीं कितने दिन तक मैं वो जॉब कर सकता हूँ। तभी समानता को कुछ आवाज़ आती है और वो ऊपर दौड़ करके जाती है तो देखती है कि फ्रेड भी उसके पीछे पीछे आता है, जहाँ रूम को देख करके फ्रेड चौंक जाता है, जिसे ईबी ने एकदम से क्लीन कर दिया था, हर चीज़ अरेंज करके रख दी थी और खुद सॉफ्ट टॉयज के बीच में जाकर के बैठ गया था, जिसे समानता उठा लेती है और उसे गले से लगा लेती है। फ्रेड डरा हुआ था कहीं समानता को पता न चल जाए। वहीं ईबी फ्रेड के मजे ले रहा था और फ्रेड उसे लेकर के वापस वहीं रख देता है। पर ईबी फिर एज अ की टॉय चलने लगता है तो फ्रेड उसे एक ड्रॉवर में बंद कर देता है। और अब समानता भी उसे ये कहकर के चली जाती है कि शाम को उसकी बहन एलेक्स का शो देखने के लिए वो जरूर आए। और अब फ्रेड ईबी को लेकर के उस टैलेंट शो को शाम को पहुंचता है और वहां पर और भी लोग आए थे और अब सब अपना अपना परफॉर्म देते हैं और अब ईबी की बारी आती है। पहले तो ईबी नर्वस था, पर फ्रेड के मोटिवेट करने पर ईबी अपना परफॉर्म करता है, ड्रम बजाता है और उसका ड्रम जज को बहुत पसंद आता है। ये सुनकर के दोनों फ्रेड और ईबी बहुत खुश हो जाते हैं और हॉफ जज उसे एक लाइव शो का ऑफर भी देता है। और अब अपनी डील के अकॉर्डिंग ईबी फ्रेड की लाइफ से जाने को रेडी हो जाता है, पर तभी वो बनीज वहां आ पहुंचते हैं और ईबी उनसे छिपने लगता है और अब वो फ्रेड को बता देता है कि वो बनने वाला था ईस्टर बनी, पर मैं भाग आया। और इस समय दोनों अपना अपना दुखड़ा रोना स्टार्ट कर देते हैं और दोनों एलेक्स का प्ले देखने पहुंचते। तभी वहाँ ईबी को लगता है वो बनीज उसके पीछे पीछे वहाँ आ गए हैं और वो भागने लगता है और सबको पता चल जाता है कि वो बोलने वाला खरगोश है। पर ईबी सबको बताता है कि फ्रेड वो कलेज में सीख रहा है। फ्रेड के फादर उसे वहां से हटने का बोलते हैं क्योंकि वो इस समय स्टेज पर थे, पर ईबी गाना गाना स्टार्ट कर देता है और सब उस गाने को बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं उस गाने को। और अब फ्रेड ईबी को कहता है कि क्या मैं तुम्हारी जगह ईस्टर बनी बन सकता हूँ।
ईबी मना कर देता है कि वो ये काम नहीं कर सकता। ईबी कहता है उसके लिए मेरे फादर से बात करनी होगी, जिस पर फ्रेड बोलता है मैं कुछ भी करूँगा ईस्टर बनी बनने के लिए। वहीं हम देखते हैं चिक कार्लोस सभी चिक्स को बनी के अगेंस्ट करने में लगा हुआ है। वहीं ईबी फ्रेड को कहता है कि वो ईस्टर बनने में उसकी हेल्प करेगा, क्योंकि फ्रेड ने भी उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया था और उसे वो ट्रेनिंग देना स्टार्ट कर देता है। वहीं कार्लोस चिक को दिखाया जाता है, वो भी ईस्टर बनी बनने के लिए ट्रेनिंग कर रहा है और आज ईबी का लाइव शो भी होना है। तभी वो तीनों बनी वहां पहुंचते हैं। ईबी वो उन तीनों बनीज को देख लेता है और अब उन्हें चकमा देकर के शोज के लिए चला जाता है। वहीं फ्रेड सोकर के उठता है तो वो तीनों बनीज उसे बेहोश कर अपने साथ ले जाते हैं। फ्रेड बहुत खुश होता है, उसे लगा कि उसे ईस्टर बनी बनाने के लिए लाए हैं, लेकिन कार्लोस उसे खूनी कहता है और अब वो ईबी के फादर को बताता है कि इसने उसका बेटा मार दिया है जो कि उसके कपड़ों में टेडी था। तभी कार्लोस ईबी के फ्यूनरल के बहाने सभी रैबिट्स को एक केबिन में बंद कर देता है और छोटे छोटे चिक से ईबी के फादर पर अटैक करवाता है। और वही ईबी को अफसोस हो रहा है कि वो अपने दोस्त फ्रेड को अकेला छोड़ आया अपने उन बनीज के बीच में, और अब वो ये बात अपने जज हॉफ को बताता है और जज उसे वापस फ्रेड के पास में जाने का बोलता है। और अब ईबी दौड़ता हुआ घर पहुंचता है। फ्रेड उसे घर पर नहीं मिलता। वहीं कार्लोस ने सभी को बंदी बना रखा है। तभी ईबी वहां पहुंच जाता है। उसे देख कार्लोस उस पर अटैक करवाता है और उसे भी कैद कर देता है और ईबी के फादर की स्टिक लेकर के चला जाता है। चांद निकलने में थोड़ा ही समय बाकी है ईस्टर को आने में भी। तभी ईबी और फ्रेड तीनों किसी तरह फ्री हो जाते हैं। वही कार्लोस एक मॉन्स्टर बनी बन जाता है और अब ईबी और कार्लोस के बीच में फाइट होती है, पर वो ईबी को मार मार करके उसकी हालत खराब कर देता है। तब ईबी को आइडिया आता है और वो ड्रम बजा करके सबको डिस्ट्रैक्ट कर देता है और अब कार्लोस का खेल खत्म हो जाता है और ईबी अपने फादर की स्टिक लेकर के अपने फादर के पास पहुंचता है और दोनों बाप बेटे एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं और ईबी अपने फादर को बताता है फ्रेड का सपना कि वो एक ईस्टर बनी बनना चाहता है। उसके फादर अब फ्रेड को ईस्टर बनी बना देते हैं, साथ में ईबी को भी। और अब वो अपनी फैमिली के साथ दिखाया जाता है मॉर्निंग ब्रेकफास्ट पर। वो अपनी फैमिली को बताता है पर वो सब उसके काम से खुश नहीं हैं। जब वो बाहर आकर के देखते हैं तो शॉक्ड हो जाते हैं और फ्रेड के फादर को आज पहली बार फ्रेड पर प्राउड फील होता है और इस जगह मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.